जय हिंद दोस्तों, अगस्त महीने के monthly current affairs जो हमारे यूपीएससी सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स में काम आएंगे 2025 के लिए, उसको देखेंगे। और ये हमारा पार्ट टू है, सीधी काम की बात करेंगे, नो बकवास, ठीक है। तो दोस्तों बस आप याद रखना, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, Pratyusha current affairs के नाम से है, प्ले स्टोर में मिल जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप इसको ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हो। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, क्या था, consider the following statement with reference to Crew Dragon recently seen in the news. तो दोस्तों सबसे पहले हम अपने कंसेप्ट को देखेंगे, फिर उसकी एप्लीकेशन के बारे में देखेंगे, ठीक है। तो क्रू ड्रैगन ये क्या चीज़ है, आपने देखा होगा कि जैसे ये हमारी अर्थ है, अर्थ के हमारे अप्रॉक्स क्या है 400 किलोमीटर पर हमारा स्पेस स्टेशन है, यानी कि इस स्पेस स्टेशन में, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में हर वक्त कोई ना कोई एक एस्ट्रोनॉट हमेशा अवेलेबल रहता है, ठीक। हाल ही में आपने देखा होगा कि अगस्त के महीने में, यानी कि जो अभी जून जुलाई में क्या होता है, नासा की दो एस्ट्रोनॉट थे, एक सुनीता विलियम्स थी, एक विलमोर करके थे, ठीक है, ये मेल थे। ये क्या है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में गए थे। अब इनको एक हफ्ते के बाद में वापस धरती पर आना था, ठीक है, अमेरिका में आना था। तो यहाँ पर क्या है, इनका टेक्निकल ग्लिच हो जाता है रॉकेट में, जिसकी वजह से अब इनको अगले साल फरवरी 2025 में अर्थ पर लाया जाएगा। तो अब ये देखो, जो ये गए थे तो रॉकेट के जरिए तो गए होंगे, तो उस रॉकेट का क्या नाम है, आप ऐसे समझो जो इलॉन मस्क है, इलॉन मस्क एक प्राइवेट प्लेयर है अमेरिका के अंदर में, इनकी खुद की स्पेस एजेंसी है जिसका नाम है स्पेस एक्स, ठीक। अब इन्होंने रॉकेट बनाया, तो देखो रॉकेट का क्या नाम है, ड्रैगन टू, ठीक। ये देखो अब इसके फीचर्स क्या है, ये एक रीयूजेबल रॉकेट है। अब ये ड्रैगन टू भी ना, ये दो टाइप्स के रॉकेट है, एक है क्रू ड्रैगन, ठीक, दूसरा है कार्गो ड्रैगन। तो क्रू ड्रैगन नाम से पता चल रहा है ये किसको लेके जाएगा, क्रू मेंबर्स यानी कि एस्ट्रोनॉट्स को लेके जाएगा। कार्गो ड्रैगन में क्या है, जो भी हमारा लॉजिस्टिक्स का सामान है वो हमको स्पेस स्टेशन में पहुंचाएगा कौन, ये क्रू ड्रैगन, ओ ये कार्गो ड्रैगन, ठीक। अब ये जो अमेरिका है यानी कि यूएसए बोले तो नासा, नासा इसलिए कर रहा है कि जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशंस का काम काज है वो ना एक तरीके से प्राइवेट प्लेयर्स को देना चाह रहा है और बाकी की अपनी रिसर्च वगैरह वो खुद करेगा। तो इस वजह से क्या है, ये क्रू ड्रैगन के बारे में देखते हैं। तो देखो अब यहाँ पर क्या कहता है स्टेटमेंट में, स्क्रीन को साफ कर लेते हैं। कहता है SpaceX developed Crew Dragon as part of NASA's plan to hand over space station flights to American companies, बिल्कुल ठीक है। फिर कहता है unlike Cargo Dragon it is not reusable, ये गलत। तो दोस्तों ये क्या है, ये रीयूजेबल है, चाहे कार्गो ड्रैगन हो या क्रू ड्रैगन हो। यहाँ पर कहता है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारी पहली स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है IMD issued a red alert in Gujarat amid heavy rainfall recently, which of the following I correctly matched with the color coding scheme issued by IMD।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देखो, जैसे ये इंडिया हो गया तो आपने नाम सुना होगा मौसम विभाग के द्वारा आज ये खबर मिली है, यहाँ पर कहीं पर बारिश हो रही है, कहीं पर साइक्लोन आ रहा है। तो दोस्तों हमारा ये जो मौसम विभाग है ये कौन है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है। कहीं पर अगर तूफान बनता है, ठीक है, साइक्लोन वगैरह आता है, या फिर कहीं बारिश होती है, मानसून वगैरह ज़्यादा आता है, तो इसकी सारी प्रेडिक्शन कौन करता है, वेदर फोरकास्टिंग आईएमडी करता है। तो ये चार कलर कोड में क्या है ये बताता है। तो देखो ऐसे याद रखना, सबसे पहले ग्रीन, फिर येलो, फिर ऑरेंज, फिर यहाँ पर रेड कलर। तो ग्रीन का मतलब ये है कि अभी नॉर्मल रेनफॉल चल रही है, यानी कि यहाँ पर नो वार्निंग, यानी कि कुछ भी हमको एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर वाई में क्या होता है, वाई में मतलब थोड़ा सा अब हमको वॉच करने की ज़रूरत है, यानी कि हो सकता है आने वाले टाइम पीरियड में ये तूफान खतरनाक होए। अब ऑरेंज का मतलब है भैया अलर्ट हो जाओ, ये एक दोबारा मतलब एक हैवी की तरफ बढ़ रहा है तूफान वगैरह। रेड में हमको एक्शन लेने की ज़रूरत होती है। तो ये क्या है, चार कलर कोडिंग क्या है इसकी फोरकास्टिंग है। तो याद रखना ग्रीन का क्या मतलब होता है, नो वार्निंग, येलो का मतलब वॉच करना है, ऑरेंज का मतलब अलर्ट और रेड का मतलब एक्शन लेने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर देखो कहता है ग्रीन का मतलब है no warning, the forecast is of light to moderate rain, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। ऑरेंज सिग्निफाई करता है watch and authorities are advised to be updated on the situation, the forecast is of heavy rainfall. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, देखो यहाँ पर कंफ्यूजन होगी, ऑरेंज तो ग्रीन के बाद आता है येलो, ग्रीन के बाद येलो, और येलो का मतलब क्या है, है ना। तो देखो ऑरेंज की ये ऑरेंज तो वॉच तो येलो का है और ऑरेंज का मतलब है अलर्ट, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। फिर थर्ड में कहता है yellow warning stands for alert, yellow का मतलब है हमारा क्या, वॉच करना, और अलर्ट किस में आता है, हमारा आता है ऑरेंज में, तो ये वाली स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगी। और फोर्थ है यहाँ पर रेड, अब यहाँ पर स्टेटमेंट देनी रखी, तो दोस्तों रेड का मतलब क्या है, हमको एक्शन लेने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर क्या है, वो स्टेटमेंट मिसिंग हो गई हमारी, तो ये फोर्थ स्टेटमेंट भी ठीक है। तो हमारे को पूछा गया कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो वन एंड फोर्थ हमारा इसके अंदर में आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट कहता है with reference to national space day consider the following statement. तो दोस्तों आप ऐसे आपने देखा होगा कि पिछले साल 23 अगस्त 2023 में हमारा चंद्रयान थ्री मिशन सक्सेसफुल हो गया था, और ये क्या है, जैसे लैंडर है ना, और हमारा रोवर इसमें गया था मून के साउथ पोल पर, ये हमारा साउथ पोल है यहाँ पर मून, तो यहाँ पर हमने क्या करा था, इसको सॉफ्ट लैंड करा था। लैंडर का नाम क्या था, विक्रम, और रोवर का नाम था प्रज्ञान। ठीक, अब आपने देखा होगा कि जहाँ पर ये लॉन्च हुआ उसका नाम रखा गया शिव शक्ति पॉइंट, ऐसे। तो अब यहाँ पर देखो, जब यहाँ पर क्या है, ये एक्सपेरिमेंट गया इसने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट वगैरह करे, वो हम आगे देखेंगे। तो देखो कहता है कि जो इंडियन गवर्नमेंट है उसने ऑफिशियली डेजिग्नेट करा अगस्त 23 as national space day in recognition of India's moon mission Chandrayaan 3 that scripted history by successfully landing on the lunar surface on 23 august 2023। Statement बिल्कुल ठीक है। मोदी जी ने भाषण दिया था और यहाँ पर बोला था हर साल अब 23 अगस्त को हम नेशनल स्पेस डे के लिए यूज़ करेंगे। और जो हमारे 2024 की थीम है वो क्या है? Touching lives while touching the moon, India's space saga. तो ये वाली स्टेटमेंट भी करेक्ट है। तो यहाँ पर कहता है इनमें से नॉट करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी, यानी कि नीदर वन नॉर टू, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट ठीक है। फिर कहता है next question, consider the following lines and answer the question below. कहता है he played a key role in India's first hattrick of Olympic gold medals, retiring as a major in the Punjab Regiment of the Indian Army in 1956. He received Padma Bhushan, the third highest civilian award. Goal is an autobiography, autobiography of this famous sportsman. तो देखो दोस्तों यहाँ पर क्या है मेजर, आपको याद आ रहा होगा जैसे इंडिया का नेशनल स्पोर्ट्स कौन सा है, हॉकी, और हॉकी में मेजर की उपाधि किसको दी गई थी, ध्यानचंद को। ठीक, अब ऐसे समझो जैसे इंडिया तो आज़ाद होता है 1947 में, तो आज़ादी से 3 साल पहले, मतलब आज़ादी से पहले तीन, मतलब हैट्रिक लगाई थी। हैट्रिक यानी कि गोल्ड मेडल कब कब जीता, 1928 में, 1932 ओलंपिक्स, 1936 के समर ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता किसने, मेजर ध्यानचंद ने, ध्यानचंद ने जीता। और ये पंजाब रेजिमेंट के मेजर भी थे, 1956 में रिटायर हो जाता है। इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है उसका नाम है गोल, तो ये इससे रिलेटेड है। ठीक है, तो यहाँ पर कहता है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। अब देखो लेस्ली क्लोडियस, उधम सिंह, गोस्टा पोल या नन ऑफ द अबव, तो हमारा आंसर हो जाएगा none of the above. Next question देखते हैं, कहता है with reference to I N S Arighaat consider the following statement. अब यहाँ पर देखो दोस्तों, जैसे ये हमारा इंडिया का मैप है, ठीक है, आपने देखो I N S Arighaat का क्या मतलब है, अब इंडिया को हमला करना है, सपोज करो जैसे पाकिस्तान है, पाकिस्तान और इंडिया का अगर युद्ध हो जाता तो इंडिया न्यूक्लियर हमला कैसे कैसे कर सकता है इस पर। देखो एक हो गया लैंड से, एक हो गया हमारा यहाँ वाटर से, तीसरा हो जाएगा हमारा एयर यानी कि एरोप्लेन से। हम क्या है तीनों तरफ से इसके ऊपर हमला कर सकते हैं। जब तीनों जगह से हमला कर सकते हैं तो इसको बोला जाता है ट्राई एड। तो इंडिया की पहली न्यूक्लियर सबमरीन कौन सी थी, जो न्यूक्लियर सबमरीन थी जो न्यूक्लियर हमला भी कर सकती थी, तो उसका नाम था I N S Arihant. ठीक है, ये 2016 में हमारी इंडियन नेवी को दे दी गई थी। और सेकंड I N S Arighaat अभी हाल ही में क्या है इंडियन नेवी को ये सौंप दी गई है। तो अरिघाट क्या बन गई है, हमारी सेकंड बन गई है न्यूक्लियर सबमरीन। तो अब इंडिया के पास कैपेबिलिटी है न्यूक्लियर ट्रायड की, एयर से, लैंड से, वाटर से हम हमला कर सकते हैं किसी भी देश के ऊपर। अब देखो आई अरिघाट, ए से अरिघाट, ए से अरिहंत क्लास, ये कौन सी क्लास से बिलोंग करती है, अरिहंत क्लास से बिलोंग करती है।
तो स्टेटमेंट कहता है it is the second nuclear power submarine of the Arihant class, बिल्कुल ठीक है। पहली का नाम है I N S Arihant. Second है it will be a key component of India's nuclear triad, बिल्कुल ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट क्या है हमारी करेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट कहता है which of the following statement are not correct about mpox. तो दोस्तों आप ये देखो, जैसे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, ठीक है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में एक कोंगो नाम का देश है। 1970 के टाइम पीरियड की बात है। 1970 के टाइम पीरियड में बहुत सारे मतलब बंदर थे। अब बंदरों में क्या है, एक वायरस पाया जाता है। तो जब जांच पड़ताल करी गई तो पता लगा उनमें क्या है, एक वायरस है, उसका नाम रख दिया मंकी पॉक्स वायरस, क्योंकि सबसे पहली बार ये मंकी में हुआ था। फिर लेकिन यहाँ पर डिबेट होती है, ये बोला गया कि बंदरों के अगेंस्ट में क्या है, बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन। तो डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स का नाम चेंज कर दिया, इसका नाम रख दिया एम पॉक्स। तो इसके अंदर में क्या है, जो इंसान है ना उसकी बॉडी के ऊपर ऐसे छोटे-छोटे दाने से हो जाते हैं, मस्से टाइप के हो जाते हैं, ठीक। तो ये एम पॉक्स ये है। अब यहाँ पर देखो जैसे कोविड नाइन्टीन है, वो भी एक वायरस है, मंकी पॉक्स क्या है, ये भी वायरस है। लेकिन आप ये देखो कोविड नाइन्टीन के टाइम पीरियड में बहुत तेज़ी से स्प्रेड होता था कोविड नाइन्टीन। अगर हम कंपेयर करें तो ये लेस स्प्रेड होता था मंकी पॉक्स। आज की डेट में मंकी पॉक्स की हमारे पास में वैक्सीन अवेलेबल है, ठीक। अब देखो ये फैलता कैसे है, अगर हम किसी स्किन टू स्किन कांटेक्ट हो जाए, किसी के पसीने वगैरह से टच हो जाए तब ये हो सकता है, है ना। सेक्सुअली भी ये क्या है, किसी को इन्फेक्ट कर सकता है। तो यहाँ पर यही कह रहा है it is spread primarily through close skin to skin contact with infected people, बिल्कुल ठीक है। It causes visible skin lesions, मतलब जैसे हमारे स्किन के ऊपर जख्म वगैरह हो जाता है, पसीने वगैरह हो जाता है और ये किसी दूसरे इंसान पर गिर जाते हैं, इससे भी क्या है ये फैल सकता है, बिल्कुल ठीक है। फिर कहता है it spread faster than corona virus, नहीं देखो ये क्या है, कम फैलता है कोरोना वायरस से। अगर ऐसा होता तो आज की डेट में दोबारा से दुनिया में एक और नया पेंडेमिक आ जाता। फिर कहता है there are no vaccine and treatment available for mpox, ये स्टेटमेंट गलत है। तो दोस्तों इसमें पूछा गया है कि कितनी स्टेटमेंट ठीक है, तो यहाँ पर शुरू की दो स्टेटमेंट ठीक है, वन एंड टू हमारी यहाँ पर आंसर हो जाएगा। अब सेवन्थ क्वेश्चन कहता है with reference to the vaccine derived polio infection consider the following statement. तो यहाँ पर देखो पोलियो के बारे में बात कर रहा है, और यहाँ पर देखो दोस्तों आपने देखा होगा कि बचपन में क्या है, सब जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उनको क्या है पोलियो ड्रॉप्स दी जाती है। और हमने कल भी देखा था कि जो ओरल ड्रॉप्स है वो जैसे कल तो हमने इंट्रानसल देखा था कि वो नाक से वैक्सीन दी जाती थी, आज ओरल ड्रॉप्स यानी कि डायरेक्ट ये पिलाई जाएगी।
तो अब यहाँ पर देखो वैक्सीन देने के दो तरीके थे, एक तो इंजेक्शन, दूसरा है ओरल। इंजेक्शन में क्या है, सुई लगाई जाती है, इंजेक्शन लगाया जाता है। और इंजेक्शन से जब हम वैक्सीन बनाते हैं तो दोस्तों इंजेक्शन में यानी कि जो दवाई होती है हम उसके अंदर में वायरस है ना, या तो उसको डेड फॉर्म में डालते हैं या फिर उसको लाइव फॉर्म में डालते हैं। और जो ओरल वैक्सीन होती है इसमें क्या है, ये एकदम वीक फॉर्म में डाला जाता है, ठीक है। और इससे क्या है, बच्चों को ये पिला दी जाती है ताकि ये जो बीमारी है इसको ख़त्म कर सके। तो यहाँ पर कहता है कि ये जो वैक्सीन ड्राइव पोलियो इन्फेक्शन यानी कि जो वैक्सीन बनाई गई है पोलियो के इन्फेक्शन से, वो उसके बारे में हमको स्टेटमेंट में बताना है। कहता है it is a strain related to the weakened version of the live polio virus content in the oral polio vaccine. Statement बिल्कुल ठीक है, इसके अंदर में वीक फॉर्म में क्या है, वायरस को डाला जाता है। Second, no cases of vaccine derived polio infection have been reported in India. ये स्टेटमेंट गलत है दोस्तों, क्योंकि 2024 में अभी आप देखोगे जो मेघालय है ना, वहाँ पर हमको दो इन्फेक्शन देखने को मिले हैं इसके पोलियो के, इस वजह से ये न्यूज़ में आ गया। तो यहाँ पर कहता है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, सिर्फ और सिर्फ पहली स्टेटमेंट हमारी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगी। अब अगला क्वेश्चन कहता है कंसिडर द फॉलोइंग पेयर्स। यहाँ पर रामसर साइट्स है और यहाँ पर लोकेशन है। तो दोस्तों अभी देखो, ये अगर अपडेटेड देखोगे तो आज की डेट में इंडिया में टोटल 85 रामसर साइट्स है। तो रामसर साइट्स को जानने से पहले आपको पता होना चाहिए वेटलैंड्स क्या है। तो देखो अगर कोई भी ऐसा एरिया, कोई भी पर्टिकुलर एरिया जो या तो टेम्परेरी या फिर परमानेंटली वाटर लॉकडाउन यानी कि पानी से भरा हुआ है, उसको बोला जाता है वेटलैंड। तो 1971 में ना मीटिंग चल रही थी, कहाँ पर, ईरान के अंदर में। ईरान के अंदर में एक जगह है जिसका नाम है तो रामसर। ईरान के अंदर में कौन सी जगह है, रामसर। वहाँ पर मीटिंग चल रही थी 1971। तो ये वेटलैंड वो एरिया होता है जहाँ पर पानी से भरा रहता है टेम्परेरी या फिर परमानेंटली मैक्सिमम टाइम पीरियड में, और वो सपोर्ट करता है जैसे एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हो गई या फिर क्रिटिकल एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हो गई, जो हमारे इन्वायरमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये वेटलैंड्स है, और वेटलैंड्स देखो रामसर साइट्स के अंदर में ही आते हैं हमारे वेटलैंड्स। तो हाल ही में तीन वेटलैंड्स को क्या करा गया, मतलब तीन साइट को रामसर साइट में एड ऑन करा गया है। तो इनकी लोकेशन क्या है, देखो नंजरायन बर्ड सेंचुरी। तो अब इसको याद कैसे करोगे यहाँ पर आप, जैसे तमिलनाडु है ना, देखो ना आ रहा है और तमिलनाडु ना, तो ऐसे याद रखना नंजरायन बर्ड सेंचुरी कहाँ है, तमिलनाडु में। अब आता है काजूवेली बर्ड सेंचुरी, यहाँ पर आ रहा है ली, तो यहाँ पर तमिल में क्या है, ऐसे इधर एंड में आ रहा है ली, इधर से ऐसे आ रहा है ली, तो ये भी तमिलनाडु में। तवा रिजर्वायर ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या रहा है, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो देखो ये वाली गलत हो जाएगी, ये ठीक हो जाएगी, ये गलत हो जाएगी, तो सिर्फ और सिर्फ हमारी एक स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है।
फिर कहता है which of the following are the findings of the alpha particle X-ray spectrometer a payload of the Chandrayaan three. अभी देखो दोस्तों, अभी आपको ऊपर बताया चंद्रयान तीन इंडिया ने भेजा था, है ना, लास्ट ईयर। तो अब यहाँ पर देखो जो हमारा लैंडर और रोवर थे, इसके अंदर में क्या थे, हमारे पेलोड्स भी साथ में थे। ये वो क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। तो अब इन्होंने बताया दोस्तों, जैसे ये क्या है, हमारा मून है, है ना, और मून का क्या है, हमारा साउथ पोल है। हमारा यहाँ पर क्या था, लैंडर और रोवर। तो अब यहाँ पर देखो ये जो हमारा पेलोड था, इसने बताया कि जो हमारी मून की क्रस्ट है, यहाँ पर क्या है, इनका वोल्केनिक ओरिजिन टाइप होता है ना, ऐसे बताया कि यानी कि जो हमारी मून की लेयर्स हैं, क्रस्ट है, वो क्या है, वो ऐसे लेयर्ड फॉर्म में अवेलेबल है। अब यहाँ पर देखो जैसे वोल्केनो ओरिजिन है इसका, है ना, वोल्केनो टाइप का, तो यहाँ पर हमको क्या देखने को मिलता है, हमको मिनरल्स देखने को मिलते हैं। तो जब ऐसे लेयर्स है तो दोस्तों हमको क्या है, मिनरल्स, वो भी बहुत थिक लेयर्स में मिनरल्स देखने को मिलेंगे। और आपने देखा होगा कि जैसे ये अर्थ हो गई, अर्थ किसके ऊपर क्या है, एक जैसे एस्ट्रॉयड आता है ना, वो टकरा जाता है, और टकराने के बाद में क्या होता है, अर्थ का एक हिस्सा वो दूर निकल जाता है और वो ऐसे आ जाता है, ठीक है, और फिर ये बन जाता है मून। और इस इवेंट को नाम दिया गया था बिग स्प्लैट इवेंट। तो दोस्तों ये बिग स्प्लैट इवेंट नाम दिया गया था फॉर्मेशन ऑफ मून को। तो अब यहाँ पर देखो क्या स्टेटमेंट में बोलता है, कहता है the terrain around Chandrayaan three landing site is uniform है, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि यूनिफॉर्म बताया था इसने। यहाँ पर देखो ये यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर है। फिर कहता है the moon crust was formed layer by layer, बिल्कुल ठीक है। थर्ड कहता है top soil around lunar south pole has a lesser than expected sprinkling of minerals, ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, इसकी थिकनेस क्या है, वो हायर है, है ना। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमारी दो स्टेटमेंट ऊपर की करेक्ट हो जाएगी। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है the Malacca Strait lies in the territorial waters of, ये पाँच देश बता दिए। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखोगे जैसे ये क्या है, हमारा इंडिया हो गया, ये बांग्लादेश, फिर आप यहाँ पर देखो ये हमारा नॉर्थ ईस्ट इंडिया, फिर यहाँ पर आप देखोगे म्यांमार, फिर उसके बाद में आप ये देखोगे थाईलैंड, और ये जो है हमारा, ये क्या है, ये हमारा है मलक्का स्ट्रेट, ये मलक्का स्ट्रेट। अब आप देखो ये कौन सा देश है, ये है इंडोनेशिया, ये ऊपर वाला ये मलेशिया, ये इसके छोटा सा साउथ में कौन है, ये सिंगापुर है। ये आप देखोगे इधर फिलीपींस हमको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पर देखो फिलीपींस है, नहीं है। क्या मलेशिया आता है? बिल्कुल भी नहीं, नहीं मलेशिया देखो मलेशिया आता है, ये रहा मलेशिया, फिर सिंगापुर ये भी आता है, थाईलैंड आता है, नहीं आता, इंडोनेशिया आता है। तो दोस्तों हमारे दो तीन पाँच यहाँ पर क्या है हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये क्या है हमारे आज के क्वेश्चन थे। तो दोस्तों अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे क्या कर सकते हो, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, Pratyusha current affairs के नाम से। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप डाउनलोड कर लेना। तो दोस्तों वीडियो कैसी लग रही है कमेंट में बताना। आज के लिए इतना, मिलते हैं कल। सो थैंक यू गाइस.